लखनऊ के जनेश्वर मिश्रा पार्क के पास पिछले कई महीनों से दो बसें अवैध रूप से खड़ी हैं। जनेश्वर मिश्रा पार्क और उसके आसपास का इलाका लखनऊ विकास प्राधिकरण के अंतर्गत आता है, जहां पर उत्तर प्रदेश परिवहन की सरकारी बसों के साथ ही दो प्राइवेट बसें अवैध तरीके से अपना कब्जा कर खड़ी हैं। दरअसल वो जगह आसपास की कॉलोनी के लिए पार्क के तौर पर बनाई गई है, लेकिन बच्चों के पार्क में अब प्राइवेट बसों का कब्जा है। मामले की छानबीन करते हुए जब हमारे संवाददाता ने एलडीए वीसी शिवाकांत द्विवेदी के पास पहुंचे तो उन्हें इस मामले की जानकारी ही नहीं थी। उन्होंने कहा कि मामले को संज्ञान में लेकर जल्द से जल्द कार्रवाई की जाएगी।
कि वहाँ रोडवेज की भी कुछ बसेस खड़ी हैं और जैसा आप बता रहे हैं दो किसी प्राइवेट व्यक्ति की भी गाड़ियाँ खड़ी हैं, उसको हम दिखवा लेंगे, वहाँ खड़े करने कोई औचित्य नहीं है, उसको लॉकडाउन खत्म होने के बाद हटवाया जाएगा।
इस वक्त हम मौजूद हैं लखनऊ के जनेश्वर मिश्रा पार्क में। हम आपको दिखाना चाहेंगे यहाँ का जो गेट नंबर सात है वहाँ पर हम मौजूद हैं और ये लखनऊ का जनेश्वर मिश्रा पार्क जो कि काफ़ी बड़े एरिया में बना हुआ है, ये लखनऊ विकास प्राधिकरण के अंतर्गत आता है। लेकिन जब हम यहाँ से निकले और हमने यहाँ पर तस्वीरें देखी तो ये नज़र आया कि ये जो एलडीए का जो पूरा एरिया है वहाँ पे सरकारी बसें तो खड़ी हुई हैं जो कि काफ़ी दिनों से यहाँ पे खड़ी हुई हैं। अगर ये बसें वर्कशॉप में होती या वर्क कर रही होती तो काफ़ी सपोर्ट मिलता ट्रांसपोर्ट विभाग को। लेकिन जब थोड़ा थोड़ा आगे बढ़े तो हमारी जो नज़रें पड़ी वो यहाँ पर कुछ प्राइवेट बसें हैं। हम आपको दिखाना चाहेंगे आगे चल के कि ये जो कुछ प्राइवेट बसें हैं वो यहाँ पर खड़ी हुई हैं जो कि पूरी तरीके से अवैध तरीके से यहाँ पे खड़ी हुई हैं। जब ये लखनऊ विकास प्राधिकरण का एरिया है जहाँ पर कुछ सरकारी बसें खड़ी हुई हैं, उसी की आड़ में ये देखिए यहाँ पर किस तरीके से कुछ प्राइवेट बसें खड़ी हुई हैं। हम अपने कैमरामैन से चाहेंगे कि थोड़ा सा आगे आकर जो एक और बस खड़ी है उसको दिखाएं। और जो एलडीए का एरिया है, ये जो बिल्डिंग्स आप देख रहे हैं ये भी एलडीए के अंतर्गत आती है और ये जो पार्किंग है ये यहाँ पर बनाई गई है जो कि जहाँ पर लोग रहते हैं उनके लिए। लेकिन किस तरीके से जहाँ पर पार्किंग का एरिया भी नहीं है वहाँ पे कुछ सरकारी बसें खड़ी हैं, उनके साथ ही यहाँ पे कुछ प्राइवेट बसेस भी खड़ी हुई हैं जो कि पूरी तरीके से अवैध हैं, जिनको यहाँ पे खड़ी करने की अनुमति नहीं है। लेकिन ये किसके सह पे खड़ी हैं, ये सबसे बड़ी बात है कि एलडीए की ज़मीन पर कोई भी अपनी प्राइवेट बसें कैसे खड़ी कर सकता है, जबकि ये जगह पूरी तरीके से अलॉट है एलडीए के लोगों के लिए और यहाँ पर जो जो लोग रहते हैं वो अपनी गाड़ियाँ खड़ी करते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो प्राइवेट बसें हैं ये किस तरीके से यहाँ पे मौजूद है और किसकी शय है, इसको लेकर देखने वाली बात होगी कि इसके पीछे आखिर किसका हाथ है और एलडीए के कौन अधिकारी हैं, या हम कहें कि किसकी शय पर यहाँ पे हो रहा है या एलडीए के नाक के नीचे ये हो रहा है, उनको पता नहीं चल रहा है। कई सारे सवाल हैं। तो देखने वाली बात है कि सरकारी बसों के बीच में छुपा कर ये जो प्राइवेट बसें खड़ी करी गई हैं ये किसके सह पे खड़ी हैं और ये इनके पीछे किसका हाथ है। कैमरा पर्सन सरोज शर्मा के साथ मयूर शुक्ला, live today, लखनऊ।